पारस फर्निशर्स, मंडी शहर का सबसे बड़ा हैंडलूम शोरूम नियर डॉमिनोस पीजा, SMS कॉम्पलेक्स सारवजिनिक शेत्रों के बैंकों के निजी करण के विरोध में United Forum of Bank Unions की ओर से 16 और 17 दिसंबर को देश व्यापी हर्टाल का एलान किया गया है Union का आरोप है कि केंदर सरकार बैंकों का निजी करण कर पूझी पतियों के हाथों में पैसे सौपने की साजिश रच रही है सरकार के निजी करण की मंच्छा के विरोध में बैंक करमी दो दिवस्ये देश व्यापी हर्टाल पर जाने को मजबूर है United Forum of Bank Union के संयोजक नरेंदर शर्माने शुमला में एक प्रेस कॉनफरेंस में बताया कि हाल ही में केंदर सरकार बैंकिंग रेगुलेशन बिल को शीत कालिन सत्र में लेकर आई है जिससे सरकार की हिसेदारी 51 प्रतिशत से कम रह जाएगी इसका साफ मतलब है निजिकरन को बढ़ावा दिया जा रहा है उन्होंने बताया कि देश की आर्थिकी को मजबूत करने में सरकारी बैंकों की महत्तपूर भूमिका रही है बैंकों का निजिकरन हरगज बर्दाश्ट नहीं किया जाएगा इसके खिलाफ दो दिन की हड़ताल की जा रही है और आगे भी यह लड़ाई जारी रहेगी यह जो दो दिन की स्ट्राइक है यह युनाइटड फोरूम ऑफ बैंक यूनियंस अंब्रेला और्गनाइश्ट चार आफिसर्स और पांच वर्कमें यूनियंस 100% जो अंब्रेला कवर देती है पूरे ऑफिसर्स और इंपलाईज को ओल ओवर इंडिया उन्सकी आभान पर हिमाचल में अंडर दी बैनर ऑफ यूनाइटड फोरूम ऑफ बैंक यूनियंस हिमाचल परदेश सभी पदादीकारी मेरे साथ है हम लोगों के आभान पर 100% पूरे हिमाचल में ये दो दिन की स्ट्राइक होगी ये सुभे हम 11 बजे डी सी ऑफिस के पास शुरू करेंगी और 2 बजे तक ये स्ट्राइक रहेगी ये बैंकों के निजी करन के खिलाफ ये स्ट्राइक है क्योंकि जिस तरह से सरकार बैंकों का निजी करन के लिए एक बिल विंटर सेशन और पारलेमेंट में लाई है हमारा ये मानना है कि इस बिल के आने से बैंकों में सरकार की हिसेदारी इकाउन प्रतिशत से कम हो जाएगी और जिस भी संस्थान में सरकार की हिसेदारी इकाउन प्रतिशत से कम होती है वो टेक्निकली नीजी हातों में चलाज़ता है और उसकी मैनेजमेंट नीजी हातों में चली जाती है और क्योंकि जैसा पब्लिक सेक्टर बैंकों का एक बहुत बड़ा देश के आर्थिकी के बदलाओं में आजादी के बाद का रहा है हम आत्म निर भुर हुए है हर क्षेत्र में और दूर दूर के इलाके त तक हम पहुंचे हैं और आम किसानों तक और जैसा कि मैंने पहले कहा कि क्रिशी के क्षेत्र में बहुत बड़ा बदलाओं देश ने देखा है कि हम भुकमरी की स्थीति से आज फूड सर्प्लस है ग्रीन रेवलुशन हुआ है रोजगार के पब्लिक सेक्टर बैंकों में ब कुद्रा लोन की तहर्त हो और इसके नोट बंदी के समय में हमने पूरी मेनत से बैंक के कसाथ्यों ने काम किया और जितने भी स्रकार के फ्लैक्शी प्रोग्राम है वह हम चला रहे हैं लेकिन अगर यह नीजी हाथों में जाएंगे तो हम उसका घोर विरोद करेंगे क्यों करेंगे